खरीफ सीजन अपने पीक पर है, जिसके तहत इन दिनों खरीफ सीजन की मुख्य फसल धान समेत अन्य फसलों की निराई गुड़ाई जारी है। वहीं अगेती किस्म के धान की फसल पककर भी तैयार हो गई। इसी बीच रबी सीजन की तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं। इसी क्रम में केंद्रीय कृषि एवं कल्याण मंत्रालय ने आगामी रबी सीजन में दलहनी फसलों का उत्पादन बढ़ाने की योजना बनाई है, जिसके तहत कृषि मंत्रालय देश के 11 राज्यों में दलहनी फसलों का उत्पादन बढ़ाने की योजना पर काम कर रहा है। इस योजना को अमली जामा पहनाने की प्रक्रिया इन दिनों अपने चरम पर है। आपको बता दें कि केंद्रीय कृषि व किसान कल्याण विभाग दलहनी फसलों का उत्पादन बढ़ाने के लिए जिस योजना पर काम कर रहा है, उसके तहत आगामी रबी सीजन के में देश के 11 राज्यों में दलहनी फसलों का उत्पादन बढ़ाने पर जोर दिया जाएगा। कृषि मंत्रालय आगामी रबी सीजन में इन 11 राज्यों में उड़द और मसूर का उत्पादन बढ़ाने पर जोर दे रहा है। इसके लिए एक विशेष कार्यक्रम तूर मसूर उड़द 370 भी लागू किया गया है, जिसके माध्यम से देश के 11 राज्यों में पड़ने वाले 120 जिलों में मसूर तो 150 जिलों में उड़द का उत्पादन बढ़ाने की योजना है। दलहन को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने 2022-23 के दौरान 11 राज्यों के किसानों को 8 लाख से अधिक दालों के बीज बांटने शुरू कर दिए गए हैं, जिसके तहत एक मिनी किट के तौर पर उड़द के चार लाख चौपन हजार बीज मिनी किट और मसूर के चार लाख चार हजार बीज मिनी किट किसानों के बीच बांटे गए हैं। जानकारी के मुताबिक विशेष रूप से बारिश की कमी वाले क्षेत्रों में जल्दी बुआई के उद्देश्य से उत्तर प्रदेश के लिए एक लाख ग्यारह हजार पाँच सौ तिरसठ किट तो झारखंड के लिए बारह हजार पाँच सौ किट और बिहार के लिए बारह हजार पाँच सौ किट उपलब्ध कराए गए हैं। Bureau report, market times TV.